News World India की खबर का बड़ा असर हुआ है। जी हां, नोएडा अथॉरिटी में कुछ ऐसे भ्रष्ट अधिकारी थे जिसको लेकर किसान शिकायत कर रहे थे। इस खबर को News World India ने प्रमुखता से दिखाया। News World India ground zero पर भी किया, उन किसानों से बात की, उन लोगों से बात की जिन्हें लगातार परेशान किया जा रहा था। असर तो हुआ है, लेकिन सवाल अब भी ये है कि सस्पेंशन आखिर क्यों नहीं, क्यों सस्पेंड नहीं किया जा रहा है जब लगातार ऐसे अधिकारी को लेकर शिकायतें आ रही हैं भ्रष्टाचार की। किसानों की जमीन को अतिक्रमण दिखाकर धन उगाही करने के मामले में नोएडा अथॉरिटी के सीईओ अब सख्त रुख अपना रहे हैं, लेकिन अब भी उस पटवारी पर गाज नहीं गिरी है। दरअसल अगर नोएडा की हम बात करें तो नोएडा में बड़े भूमि घोटाले को अंजाम दिया जा रहा था और ये जो पूरा मामला है वो महर्षि योगी आश्रम ट्रस्ट अथॉरिटी के अफसर और भूमाफिया मिलकर अंजाम दे रहे थे। लगातार इसकी शिकायतें जो हैं किसानों द्वारा की जा रही थी और नोएडा अथॉरिटी में आकर सीईओ लोकेश एम से शासन स्तर तक ये शिकायत की जा रही थी और शिकायत पहुंची भी, लेकिन इस पूरे मामले को लेकर सख्त रुख अपनाया नहीं जा रहा था। लेकिन अब इस पूरे मामले को लेकर सीईओ जो है वो सख्त रुख अपनाते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल इस पूरे मामले को लेकर सीईओ ने लापरवाही बरतने और मामले में लीपापोती करने के आरोपी OSD अविनाश त्रिपाठी से चार्ज छीन लिया है। चार्ज तो छीन लिया, लेकिन सस्पेंशन आखिर क्यों नहीं हुआ है? आपको बता दें कि इससे पहले लैंड विभाग का एक ऑडियो भी वायरल हुआ था, News World India ने वो दिखाया भी था, ट्वीट भी किया था और सभी जो आ, ऐसे अधिकारी हैं जिनकी जिम्मेदारी उनको टैग भी किया था, जिसमें एक तहसीलदार ऑडियो में लेन देन की बात कर रहा था। ऐसा ऑडियो भी सामने आया, जिसके बाद एक वीडियो भी News World India ने दिखाया था। बताया जा रहा है कि किसान अपनी समस्याएं लेकर अविनाश त्रिपाठी के पास पहुंचते थे, लेकिन समस्याओं का समाधान नहीं हो पाता था। किसान उनकी भी शिकायत लगातार करते हुए नजर आ रहे थे। महर्षि मामले में नोटिस भेजने के अलावा कोई बड़ी कार्रवाई नहीं होती थी। अब ऐसे में कहा जा सकता है कि किसान जो हमारे सामने लगातार इनकी शिकायत कर रहे थे, अब सीईओ ने एक्शन लेकर उनसे चार्ज तो छीन लिया, लेकिन इस संदेश के पीछे भी एक कहीं ना कहीं कारण जो है वो लोग ढूंढ रहे हैं कि संदेश तो है कि हाँ अवैध कब्जा नहीं करने दिया जाएगा, लेकिन सस्पेंशन क्यों नहीं हो रहा है, सवाल ये है। आपको बता दें कि ये जो पूरा मामला है, इस पूरे मामले को लेकर भूखंड बेचे जा रहे थे छोटे-छोटे अवैध रूप से महर्षि आश्रम की जमीन पर। बड़ी संख्या में भूखंडों पर कमर्शियल कॉम्प्लेक्स भी बना लिए गए थे। महर्षि आश्रम की जमीन पर रातों रात अवैध निर्माण भी हो गया था।
लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर गलत तरीके से प्लॉटिंग हो रही थी। ये मामला जो है 2011 में नोएडा प्राधिकरण ने जमीन का अधिग्रहण करने का प्रयास किया, तब भूमाफियाओं ने महर्षि आश्रम को धार्मिक स्थल बताकर विरोध कर दिया था। आसपास से किराए की भीड़ इकट्ठा करके धरना प्रदर्शन भी किया गया। प्राधिकरण तत्कालीन सरकार पर आरोप भी लगाए गए कि गौशाला, यज्ञशाला और धार्मिक गतिविधियों के लिए उपयोग हो रही जमीन को गलत ढंग से अधिकृत किया जा रहा है। तो ऐसे में अब पीछे पांव खींचने पड़े, लेकिन इसमें धर्म की आड़ में जो एक गलत तरीके से ज़मीन बेचने का काम हो रहा था वो अब सबके सामने है। जिन लोगों की ज़मीन अवैध तरीके से ले ली गई है, जिन पर अतिक्रमण दिखाकर उनसे धनुगाही की जा रही है, वो लगातार इसकी शिकायत कर रहे थे और अब जाकर इस पर कुछ एक्शन हुआ है। लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि जिस तरह से चार्ज छीना गया है, आगे सस्पेंशन भी होना चाहिए और उस पटवारी पर भी एक्शन ज़रूर होना चाहिए। उम्मीद है कि जल्द ही नोएडा अथॉरिटी के सीईओ जो है कोई बड़ा फैसला इस पूरे मामले को लेकर लेंगे।